नमस्कार, आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने इस official YouTube channel SSG GURUKUL पर। इस समय पूरी लॉ यूनिवर्सिटी, लॉ स्कूल्स और जितने भी वकील हैं, जज हैं, वो सब हिल गए हैं पूरी तरीके से। अब उनको लग रहा है कि कम से कम हमको एक महीने की छुट्टी दे दीजिए, क्योंकि जितना अभी तक हम लोगों ने याद किया, जितनी भी प्रैक्टिस करी, वो सारा गुड़ गोबर होने वाला है। क्योंकि पेश किए गए हैं आज हमारे केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री Amit Shah जी के द्वारा 12A, 12B and 12C तीन बिल। हम अंग्रेजों के जमाने के जेलर हैं, हाँ हाँ, इस चीजों को समाप्त करने की बारी आ गई है। ब्रिटिश साम्राज्य ने जितने भी नियम बनाए, IPC 1860, CrpC 1973 या फिर इंडियन Evidence Act 1872, इनको समाप्त करने की बारी आ गई है। क्योंकि ब्रिटिश साम्राज्य ने जो भी नियम बनाए हैं वो सिर्फ और सिर्फ अपने साम्राज्य की रक्षा करने के लिए, ना कि भारतीयों को न्याय दिलाने के लिए। उनका मेन उद्देश्य ब्रिटिश साम्राज्य की रक्षा करना था, ब्रिटिश साम्राज्य के पांव को मजबूत करना था। उनका यह उद्देश्य नहीं था कि भारतीय नागरिकों को न्याय कैसे उपलब्ध कराया जाए। उनका उद्देश्य यह था कि दंड के माध्यम से भारतीय नागरिकों को हमेशा भयभीत रखा जाए और वो कभी भी अपने सर को उठा ना पाए। तो ब्रिटिश साम्राज्य अब समाप्त हुआ, अंग्रेज चले गए, तो अब अंग्रेजी शासन जो हमारे ऊपर जबरदस्ती थोपे गए थे उनमें भी बदलाव की आवश्यकता अब हम लोग को दिख रही है। ये बदलाव हम आज से नहीं सोच रहे हैं, काफी सालों से सोच रहे हैं, कई वर्षों से सोच रहे हैं। फिर मार्च 2020 में रणबीर सिंह जी की अध्यक्षता में, जो कि नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं, तो मार्च 2020 में रणवीर सिंह की अध्यक्षता में एक कमेटी का गठन किया भी गया था कि IPC, CrpC और इंडियन Evidence Act 1872 में क्या-क्या चेंजेस हो सकते हैं वर्तमान को लेते हुए। भगवान श्री कृष्ण ने कहा था, जो परिवर्तन लाता है वो राज करता है, जो परिवर्तन के साथ अपने आप में परिवर्तन लाता है वो इस संसार में जीवित रहता है, और जो परिवर्तन के बाद भी परिवर्तन नहीं लाता उसका समूल विनाश तुरंत हो जाता है या उसका समूल विनाश निश्चित हो जाता है। तो अब वक्त आ चुका है कि हम लोग भी IPC जो 1860, CrpC 1973, 1872 का इंडियन Evidence Act है, इसमें भी चेंजेस कर दिए जाएं। तो स्वागत करिए भारतीय न्याय संहिता का, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता का या भारतीय साक्ष्य विधेयक का 2023 का। तो सबसे पहले हम लोग यहां पर बात करेंगे कि IPC होती क्या है, CrpC होती क्या है, दोनों में बेसिक सा अंतर क्या है। IPC आपको बताती है कि क्या अपराध है, समझिएगा, बहुत अच्छे समझाऊंगा। IPC हमको इंडियन पिनल कोड बताता है कि अपराध क्या है और अपराध की सजा क्या है। अपराध क्या है और अपराध की सजा क्या है। तो अपराध की परिभाषा और अपराध की सजा क्या है यह IPC बताएगा। लेकिन अपराध हो गया और अपराध के बाद जितने भी प्रोसीजर हैं, जैसे ये बेलेबल है कि नहीं है, नॉन बेलेबल है।
इसमें वारंट दिखाया जाएगा कि नहीं दिखाया जाएगा, जमानत कैसे होगी, क्या प्रोसीजर होंगे। यानी कि आपने अपराध कर दिया और अपराध के बाद जब पुलिस वाले आपके पास आए आपको गिरफ्तार करने, बस वहीं से चालू हो जाता है CrpC. और जब तक न्यायाधीश के द्वारा आपको दंड नहीं दे दिया जाता है तो दंड के पहले तक CrpC है, जो भी मुकदमा कार्रवाई सब हो रहा है और जो भी फिर एविडेंस प्रस्तुत किए जा रहे हैं केस के दौरान, जो भी साक्ष्य प्रस्तुत किए जा रहे हैं वो सब आपके भारतीय साक्ष्य अधिनियम में आएंगे। तो IPC बेसिकली क्या बताता है, अपराध क्या है और अपराध के लिए दंड क्या है। अपराध के बाद और दंड से पहले की सारी प्रक्रियाएं क्या हैं, CrpC हैं। क्या है, CrpC है, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है, दंड प्रक्रिया संहिता। और उस कोर्ट के अंदर जो भी आपके प्रूफ दिए जा रहे हैं वो सब क्या है, साक्ष्य में आ जाएंगे। तो ये बात आपको समझ में आ गई। तो बेसिक आपको भारतीय दंड संहिता और दंड प्रक्रिया संहिता में अंतर समझ में आ गया। तो चलिए बात करते हैं कि क्या क्या चेंजेस हो रहे हैं, क्या क्या चेंजेस हो रहे हैं, इसको देखते हैं। केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने देश के क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में भारी बदलाव करने वाले तीन अहम बिल Loksabha में पेश किए। ये तीन बिल हैं। IPC को जाना जाएगा भारतीय न्याय संहिता विधेयक 2023, CrpC को जाना जाएगा भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता विधेयक 2023 और इंडियन Evidence Act भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की जगह लेगा भारतीय साक्ष्य विधेयक या भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023। यानी कि IPC का नाम भारतीय न्याय संहिता हो गया है और CrpC का नाम भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता हो गया है। क्योंकि ब्रिटिश साम्राज्य का मुख्य उद्देश्य हम लोग को दंड देना था, लेकिन आज हमारा उद्देश्य जो है वो न्याय प्रदान करना है, ना कि दंड देना है। आगे बढ़ते हैं। अगली बात, सरकार ने 2020 में बनाई थी कमेटी। मार्च 2020 में केंद्र सरकार ने IPC, CrpC और भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 को संशोधित करने के लिए एक सुझाव समिति बनाई गई थी, जिसे आपराधिक कानून सुधार समिति का नाम दिया गया था। इस समिति की अध्यक्षता नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी के तत्कालीन vice chancellor professor doctor Ranveer Singh ji ने की थी। इनके साथ अन्य सदस्य भी शामिल थे, जिसमें आप देख पाएंगे लिखा हुआ है, है ना, डॉक्टर बलराज चौहान, वरिष्ठ अधिवक्ता महेश जेठमलानी, इसके बाद आ, हमें कम दिख रहा है, दिल्ली के पूर्व जिला एवं सत्र न्यायाधीश जीपी थरेजा इत्यादि। जो हमारी पुरानी IPC थी उसमें 511 धाराएं थी। जो नई IPC हम लोग ने Introduce करी है उसमें 356 धाराएं हैं। जो ओल्ड CrpC थी उसमें चार सौ चौरासी धाराएं थी। जो न्यू CrpC बनाई गई उसमें 533 धाराएं हैं। जो ओल्ड Evidence Act था उसमें 167 सेक्शन थे। जो न्यू Evidence Act है उसमें 170 सेक्शन है, यानी धाराएं हैं।
धारा 150 के बारे में बताते हैं। जैसा कि आपको बता, हमारे केंद्रीय गृह मंत्री एवं सहकारिता मंत्री Amit Shah जी ने कहा है कि राजद्रोह को हटा दिया जाएगा। अब राजद्रोह की परिभाषा बदल दी गई है। जो जो धारा 124 ए के तहत राजद्रोह माना जाता था उसको समाप्त कर दिया गया है। अब राजद्रोह की जगह आएगा देशद्रोह। अब उसको शामिल किया गया है धारा 150 में और कुछ चीजों के साथ, जैसे भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को जो तोड़ेगा या फिर जो नष्ट करने की कोशिश करेगा उससे संबंधित है धारा 150। इसमें कुछ चीजों को जोड़ा, जोड़ा गया है जैसे, और कुछ चीजों को हटाया गया है। जैसे सरकार के प्रति असंतोष भड़काने या भड़काने का प्रयास, इस पंक्ति को हटा दिया गया है और इसकी जगह जोड़ दिया गया है कि उकसाना, यानी भारत सरकार के खिलाफ, भारत सरकार कर दिया गया है। तो भारत सरकार के खिलाफ उकसाना या उकसाने का प्रयास करना, अलगाव या सशस्त्र विद्रोह या विध्वंसक गतिविधियां या अलगाववादी गतिविधियों की भावना को प्रोत्साहित करना या संप्रभुता या एकता को खतरे में डालना और भारत की अखंडता का जिक्र किया गया है। सजा भी बदली गई है। पहले राजद्रोह के लिए तीन साल की सजा का प्रावधान, पहले राजद्रोह के लिए आजीवन कारावास या तीन साल की सजा तक की कैद थी, लेकिन जिसे बदलकर अब सात वर्ष का कारावास या आजीवन कारावास में बदल दिया गया है। और इसमें एक नई पंक्ति, इलेक्ट्रॉनिक संचार द्वारा या वित्तीय साधनों का प्रयोग करके अगर आप ऐसा करते हैं जिससे भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता है ना की मर्यादा टूटती है या फिर उसमें हनन होता है, तो फिर आपके ऊपर धारा 150 के तहत कार्रवाई की जाएगी। अब हम लोग बात करते हैं कि ये जो तीन बिल पेश किए गए हैं इसके अहम पॉइंट कौन-कौन से हैं, कौन-कौन से अहम मुद्दों को उठाया गया था जिन्होंने दिल छू लिया है लोगों का। सबसे पहला मुद्दा है, नए कानूनों का उद्देश्य दंडित करना नहीं बल्कि न्याय देना होगा। सजा अपराध सजा अपराध को रोकने की भावना से दी जाएगी। दूसरा, किसी अपराध के मामले में एफआईआर दर्ज करने से लेकर न्याय पाने तक की पूरी प्रक्रिया डिजिटल बनाई जाएगी। फॉरेंसिक साइंस पर ध्यान दिया जाएगा। सात साल या उससे अधिक जेल की सजा वाले अपराधों में फॉरेंसिक टीम का मौके पर जाना अनिवार्य होगा। अगला, देश के हर जिले में तीन मोबाइल फॉरेंसिक साइंस लैब की तैनाती की जाएगी। देश की सभी अदालतों को 2027 तक कंप्यूटराइज किया जाएगा। पहली बार ई एफआईआर दर्ज करना संभव होगा। देश में अपराध कहीं भी हो उनके लिए जीरो एफआईआर कहीं से भी दर्ज की जा सकेगी। इसके बाद वो एफआईआर 15 दिन के भीतर संबंधित थाने को भेज दी जाएगी। हर जिले में एक पुलिस अधिकारी हिरासत में लिए गए अपराध, जब जो भी अपराधियों को हिरासत में लिया जाएगा तो एक पुलिस अधिकारी की तैनाती सिर्फ इसलिए की जाएगी कि जिसको भी गिरफ्तार किया गया है, जिस भी अपराधी को पकड़ा गया है, वो पुलिस अधिकारी उनके परिजनों को, उनके घर वालों को चाहे तो फोन के जरिए और या तो ना व्यक्तिगत जाकर उनको सूचना प्रदान करेगा कि आपके इस व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है या आपके आपके जो भी परिजन हैं उनको गिरफ्तार कर लिया गया है।
अगला, यौन हिंसा के मामले में पीड़िता का बयान और उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग अनिवार्य कर दी गई है। पुलिस को किसी मामले में स्थिति की जानकारी 90 दिन के भीतर देनी होगी। किसी भी मामले की स्थिति की जानकारी 90 दिन के भीतर देनी होगी। यदि वो 90 दिन के भीतर नहीं दे पाती है तो उस पर एक्शन होगा, और अगर 90 दिन के भीतर वो रिपोर्ट जारी करती है और अगर न्यायाधीश को लगता है कि रिपोर्ट पूरी नहीं है तो वो न्यायाधीश चाहे तो, अदालत चाहे तो पुलिस को 90 दिन की मोहलत और दे सकती है। इस प्रकार पुलिस को 90 प्लस 90 दिन की मोहलत दी जाएगी किसी भी केस को खत्म करने के लिए या किसी भी केस की रिपोर्ट तैयार करने के लिए। सात साल या अधिक की जेल की सजा वाले अपराध के मामले में पीड़िता का पक्ष सुने बिना केस को विड्रॉ नहीं किया जाएगा। अदालतों में मुकदमे में देरी रोकने के लिए बदलाव किए गए हैं। तीन साल से कम की सजा वाले मामलों में समरी ट्रायल पर्याप्त होगा। इससे सेशन कोर्ट में 40 परसेंट मामलों में कटौती हो जाएगी। कानून में पहली बार आतंकवाद को परिभाषित किया जा रहा है। इसके पहले आतंकवाद को परिभाषित नहीं किया जा रहा था। आर्टिकल कौन सा है या फिर सेक्शन कौन सा है जरूर बताइए। आतंकवाद को परिभाषित किसमें किया गया है, है ना, सेक्शन 110 में कि 111 में, जल्दी बताइए फटाक से। पुलिस को 90 दिन में आरोप पत्र दायर करना होगा। अदालत इस अवधि को 90 दिन और बढ़ा सकती है। जांच अधिकतम 180 दिन में पूरी करनी होगी। सुनवाई के बाद अदालत को 30 दिन के अंदर फैसला सुनाना होगा। इससे एक सप्ताह के अंदर ऑनलाइन डालना होगा। यानी कि अदालत को भी 30 दिन के अंदर फैसला सुनाना होगा रिपोर्ट आने के बाद, और एक सप्ताह के अंदर उसको ये केस समाप्त करके ऑनलाइन भी डालना होगा। यदि कोई सरकारी नौकर है या नौकरशाही है तो उसके खिलाफ अगर शिकायत कर रहे हैं तो 120 दिन के अंदर उसको मोहलत दी जाएगी। तो इसको पढ़ना है हमको। नौकरशाही के खिलाफ शिकायत दायर करने के लिए संबंधित अधिकारियों को 120 दिन के अंदर इजाजत देनी होगी या उससे इंकार करना होगा। अगर वो कोई जवाब नहीं देता होगा, अगर वो कोई जवाब नहीं देगा तो इसको अप्रूवल या उसकी सहमति मान लिया जाएगा कि उसने ये गुनाह किया है। सत्रहवां, घोषित अपराधियों की संपत्ति को जब्त करके मुआवजे का प्रावधान किया गया है। अब पुलिस अधिकारी किसी की संपत्ति या कुर्क करने की या संपत्ति जब्त करने का आदेश नहीं देंगे। किसी भी अपराधी की संपत्ति जब्त करने का आदेश सिर्फ न्यायपालिका देगी, ना कि पुलिस अधिकारी। अठारहवां, अगर किसी व्यक्ति का, यदि किसी व्यक्ति ने विवाह का लालच दिया या फिर पदोन्नति प्रमोशन दे देंगे या रोजगार दे देंगे, काम दे देंगे और उसका महिला का यौन शोषण कर लिया तो उसको अपराध की श्रेणी में माना जाएगा, रेप की श्रेणी में माना जाएगा। गैंग रेप के मामले में 20 साल की कैद का या उम्र कैद की सजा का प्रावधान है। यदि लड़की 18 साल से कम उम्र की है तो सजाए मौत का प्रावधान है, मृत्युदंड का प्रावधान है। अगला, तो मॉब लिंचिंग के मामले में 7 साल की कैद या उम्र कैद या मौत की सजा का प्रावधान है। संगठित अपराध या कई राज्यों में फैले गिरोहों के मामले में कड़ी सजा का प्रावधान किया गया है।
जो कोई अपराधी भाग जा रहे हैं, देश छोड़कर भाग जा रहे हैं या फिर नहीं पकड़ में आ पा रहे हैं, तो अब ऐसा नहीं कि उनको पकड़कर अदालत में लाया जाएगा और उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। यदि कोई अपराधी भाग गया, उसको भगोड़ा घोषित कर दिया गया है, तो उस भगोड़े अपराधी के लिए मुकदमा चला दिया जाएगा, उसको सजा मुकम्मल कर दी जाएगी और उसको पकड़कर वो सजा दे दी जाएगी। तो भगोड़े अपराधियों की गैर मौजूदगी में मुकदमा चलाकर सुनाई जा सकेगी सजा। राजद्रोह के कानून को पूरी तरह से बेअसर किया जाएगा। Amit Shah ने कहा यह लोकतंत्र है, सभी को बोलने का अधिकार है। देखा होगा स्टेशनों के बाहर बिल्कुल लाइनें लगी रहती हैं गाड़ियों की, टूटी फूटी गाड़ियों की। तो अब वीडियोग्राफी होने के बाद वाहनों को मुकदमे के अंत तक नहीं रखा जाएगा, उनको डिस्पोज कर दिया जाएगा। कुछ चीजों चेंज की गई हैं, जैसे कि अब दफा 302 आपकी मृत्युदंड नहीं रह गया है, अब दफा 302 में स्नैचिंग आ गई है। तो जैसे कुछ चेंज हुए हैं, जैसे सेक्शन जो 63 है वो रेप के बारे में है, 64 punishment of rape, 70 section 70 gang rape, 79 dowry death, 111 offence of terrorist act यानी आतंकवाद को पहली बार परिभाषित किया गया है। धारा 225 गिविंग फॉल्स एविडेंस यानी आप अगर झूठा साक्ष्य प्रस्तुत करते हैं। 226 यदि आप साक्ष्य के साथ या एविडेंस के साथ छेड़छाड़ करते हैं या फिर आप गलत फैब्रिकेट करते हैं, किसी को फंसाने के लिए गलत जो साक्ष्य हैं वो गढ़ते हैं। 227 पनिशमेंट फॉर फॉल्स एविडेंस, 301 में चोरी आ गई है, 302 में स्नैचिंग आ गई है। अब अगर कोई व्यक्ति जाए, अगर ये पास हो जाएगा तो कोई वकील जाएगा अपने क्लाइंट के पास और कहेगा भैया दफा 302 के तहत अब तुम्हें बेल मिल जाएगी, तो, तो खुश हो जाएगा। अरे उसको ये नहीं पता, तो जेल के अंदर बेचारे पता है क्या नहीं। तो 302 स्नैचिंग आ गई है, 306 जबरदस्ती वसूली एक्सटॉर्शन, 307 रॉबरी हो जाएगी, 308 डकैती हो जाएगी। तो इस प्रकार से चीजों को चेंज किया गया है। तो कितने लोग इस नए कानून से सहमत हैं? अभी बहुत सारी बातें हैं, यदि आपको कोई भी डाउट हो, अगर आपको लगता है कि सर हमें सेक्शंस नहीं याद होते हैं, तो सेक्शंस को चैप्टर वाइज याद करने की कोशिश कीजिए, आसानी से याद हो जाएंगे। चैप्टर वाइज याद करने की कोशिश कीजिए। यदि कोई विद्यार्थी उसको सेक्शंस या धाराएं याद करने में दिक्कत होती है तो वो लाइक करेगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करेगा कि सर एक वीडियो अगर आप धाराओं को याद करने की ट्रिक का बता दें तो मजा ही आ जाए, तो मैं IPC की मैक्सिमम टू मैक्सिमम धाराएं आपको याद करवा दूंगा। लेकिन वो धारा अभी नहीं याद करवाएंगे, वो धारा राष्ट्रपति जी जब इस बिल पर अपने सिग्नेचर कर देंगे, जब ये बिल एक्ट में बदल जाएगा, तब हम आपको ये धाराएं याद कराएंगे। ठीक है, तो कैसा लगा आप हमारे केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री Amit Shah जी से कितना प्रभावित हुए? क्या ये बिल क्या ये बिल पास होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, इन सभी की बातें आप हमको बताएंगे, है ना। राजद्रोह सही बात है, समाप्त होना चाहिए। सरकार खराब खराब काम करेगी या कोई व्यक्ति खराब काम करेगा तो क्या बोल नहीं पाएंगे? बोला तो जाना पड़ेगा, है ना, तो बोला जाना चाहिए। तो ये आज मजेदार था, आपने देखा होगा कि मैं करंट अफेयर में सिर्फ वही ज्वलंत मुद्दे उठाता हूं जो मुझे दिल को भाते हैं।
आज का ये मुद्दा मेरे दिल को भाया, मैंने पूरा स्टेटमेंट सुना, पूरी Loksabha देखी और मजा ही आ गया बातें सुनकर। अब मुझे लगा कि आज की बातें हम लोगों को करनी चाहिए आपके साथ। तो वीडियो को लाइक कर देंगे, अच्छा लगे तो बता दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। स्वस्थ रहें, मस्त रहें और हम आपके अच्छे स्वास्थ्य की कामना करते हैं।